मेरे चैनल पर आपको कुकिंग के साथ साथ राजस्थानी त्योहारों के कहानी और आरती के भी वीडियो मिलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्ण, जय महेश, हैप्पी तीज। इस वीडियो में आपको बड़ी तीज व्रत की सारी कहानियाँ सुनने को मिलेगी। बड़ी तीज का व्रत भाद्रपद मास के तृतीया तिथि को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। आइए बड़ी तीज व्रत की कहानी शुरू करते हैं। सबसे पहले हाथ में सातु की आखा लेते हैं और फिर कहानी सुनते हैं।
एक गरीब ब्राह्मण था, उसको सात बेटियां थी। एक बार तीज का सिंजारा आया तो ब्राह्मण के बड़ी लड़की कहने लगी, मेरे लिए आप गेहूं का पिंडा भेजना। दूजी लड़की ने कहा, मेरे लिए चावल का पिंडा भेजना। और तीसरी लड़की ने कहा, दालवे का। ऐसे सातों बेटियों ने सात प्रकार के पिंडे भेजने को कहा। यह सब सुनकर गरीब ब्राह्मण सोच में पड़ गया कि अपन तो गरीब है, पिंडा बनाने के लिए सामान कहाँ से लाएंगे, पर बेटियों को पिंडा तो भेजना ही पड़ेगा। यह सोचकर वो एक साहूकार के घर गया। साहूकार के यहाँ थोड़ी देर पहले ही सेठानी ने पिंडे बनाए थे। सभी सामान रसोई में ही पड़ा था। रात होने के कारण सेठानी सो गई। ब्राह्मण को रसोई में सारा सामान दिखा तो ब्राह्मण वहीं पर ही पिंडे बनाने को लग गया। पिंडे बनाने की थप-थप आवाज़ सुनकर सेठानी जाग गई और उसने साहूकार को भी जगा दिया और कहने लगी, रसोई में कोई चोर घुस आया है। सेठ रसोई में गया तो उसको ब्राह्मण वहाँ पर पिंडे बनाते हुए दिखा। तो सेठ ने ब्राह्मण को पूछा, भाई तू कौन है, चोर है या भूत? यह सुनकर ब्राह्मण बोला, न ही मैं चोर हूँ और न ही भूत, मैं एक गरीब ब्राह्मण हूँ। मुझे सात बेटियाँ हैं, बड़ी तीज आई है, इसलिए मुझे सभी बेटियों ने पिंडे भेजने के लिए बोला है और मैं बहुत गरीब हूँ, पिंडे बनाने का सामान मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं आपके यहाँ से पिंडे बनाकर ले जा रहा हूँ, मुझे दूसरा कुछ भी नहीं चाहिए। यह सब सेठानी भी सुन रही थी। सेठानी को ब्राह्मण पर दया आई। पिंडों के साथ सातों बेटियों के लिए सेठानी ने ओढ़ने, मेहंदी, मोड़ी और बहुत सा सामान देकर सातों बेटियों को तीज भेजने को कहा और ब्राह्मण को अपना धर्म का भाई बनाया। जिस तरह ब्राह्मण की बेटियों को तीज भेजी गई, उसी तरह सभी बेटियों को मायके से तीज भेजी जाती है। जय निमड़ी माता की। कहानी क्रमांक दो। एक गांव में एक साहूकार रहता था, उसको बेटा नहीं था। साहूकार के बीबी ने निमड़ी माता से मन्नत मांगी कि उसको बेटा हुआ तो निमड़ी माता को सवा मन का सातू चढ़ाएंगी। निमड़ी माता की कृपा से साहूकार को एक एक करके सात बेटे हुए, लेकिन सेठानी ने निमड़ी माता की मन्नत पूरी नहीं की। बेटे बड़े हुए, पढ़ाई करे, शादी लायक हुए, लेकिन साहूकारिन मन्नत भूल गई, उसने मन्नत पूरी नहीं की। पहले बेटे की शादी हुई, स्वागत की तैयारी के लिए बेटे को गणेश जी के मंदिर में ठहराया, लेकिन निमड़ी माता की मन्नत पूरी नहीं करने से निमड़ी माता ने साहूकार के बेटे को मंदिर में घट्टी सहित गायब कर दिया।
सभी कहने लगे, ऐसे कैसे हुआ? बहू को लेके घर आए। इस तरह छह बेटे की शादियां की। मंदिर में आने के बाद छह बेटे भी गंजोड़े के साथ गायब हुए। छह बहुएं घर में आई। साहूकार सोचने लग गया, शादी के बाद बेटे गायब क्यों हो रहे हैं। सातवें बेटे के शादी के लिए साहूकार ने दूर देश में एक ब्राह्मण को लड़की देखने के लिए भेजा। ब्राह्मण एक नगरी में गया। वहाँ पर उसको चार लड़कियाँ घर बनाकर खेलते हुए दिखी। ब्राह्मण लड़कियों को ध्यान से देखने लगा। खेलना होने के बाद तीन लड़कियों ने अपने अपने घर तोड़ दिए, लेकिन चौथी लड़की बोली, मांडे वाला घर नहीं तोड़ना चाहिए। ब्राह्मण को वो लड़की सुलक्षणी लगी। वो जब घर गई तो ब्राह्मण भी उसके पीछे उसके घर गया और लड़की के पिता से बोला, आपकी बेटी का रिश्ता साहूकार के लड़के से कर दीजिए। तब लड़की के पिता ने कहा, हम गरीब लोग साहूकार की बरोबरी नहीं कर सकते। तब ब्राह्मण ने कहा, साहूकार बहुत भला आदमी है, वह आपकी लड़की बहुत सुखी रहेंगी, आप बेफिक्र होकर साहूकार के यहाँ रिश्ता कर दीजिए। लड़की के पिता ने रिश्ता कर दिया। शादी की तारीख निकाली। साहूकार बड़े धूमधाम से शादी के लिए बारात लेके आया। छोटे बेटे की शादी संपन्न हुई। विदाई के पहले साहूकार ने लड़की के पिता से कहा, आप कुछ दिन तक बिटिया को यहीं रहने दीजिए, क्योंकि मेरे छह लड़के घट्टी के साथ मंदिर में गायब हुए। कुछ दिनों बाद हम बहू को ले जाएंगे। और छोटे लड़के को लेकर वो घर गए। कुछ दिनों बाद साहूकार बहू को लेने आया। तब लड़की की माँ ने लड़की को लड्डू देकर विदा किया और कहा, रास्ते में जितने भी त्यौहार आएंगे पूरे करना, दूर देश जाने को टाइम लगेगा। पहले छोटी तीज आई। सिंजारे के दिन बहू ने सर धोया, मेहंदी लगाई। तीज के दिन वहाँ के सुहागनों के साथ झूला खेली, अपना कड़पा भोजन किया और आगे निकले। चौदह दिन बाद तीज का सिंजारा आया। बहू ने ससुर जी से कहा, आज बड़ी तीज का सिंजारा है, हम यहीं मुक्काम करेंगे, आज पिंडे बनाना है, पिंडे बनाने के लिए सामान लाकर दो। ससुर जी ने सामान लाकर दिया। बहू ने पिंडा बनाया, मेहंदी लगाई। दूसरे दिन वहाँ की लुगाइयों के साथ पूजा करने गई। सभी के साथ पूजा करने लगी। तब निमड़ी माता ऊंची ऊंची जा रही थी, बहू को पूजा करने नहीं दे रही थी। तब बहू ने निमड़ी माता को हाथ जोड़कर कहा, माता आप सभी सुहागन को तो पूजा करने दे रही है और मुझे पूजा क्यों नहीं करने दे रही? निमड़ी माता ने कहा, तू तेरे सासू को जाके पूछ क्या मन्नत मांगी थी, तेरे छह जेठ मेरे पास है। तब बहू ने हाथ जोड़कर निमड़ी माता से कहा कि माता आप ही बताइए, मेरे सास ने क्या मन्नत मांगी थी? निमड़ी माता ने कहा, तेरे सास को बच्चे नहीं हो रहे थे तो उसने मुझे सवा मन सत्तू चढ़ाने की मन्नत मांगी थी, तो उसको सात बेटे हुए, बेटे बड़े हुए, शादियां हुई, पर तेरी सास मन्नत पूरी करना भूल गई।
इसलिए तेरे छह जेठ को मैंने गायब किया, तेरे छह जेठ मेरे पास है। तब बहू ने निमड़ी माता से विनती की कि माता, मैं सवा सात मन का सत्तू आपको चढ़ाऊंगी, मेरे छह जेठ मुझे वापस दो। बहू की प्रार्थना से निमड़ी माता प्रसन्न हुई। बहू ने पूजा की, चंद्रमा को अर्घ दी, पिंडा पासी और भोजन करके अपने गांव गई। मंदिर में रुकी। मंदिर में उसके छह जेठ गंजोड़े के साथ गणेश जी की प्रदक्षिणा डाल रहे थे। तब वो सभी को अपने साथ घर लेकर गई। बाजे गाजे के साथ सास ने बहू और सभी का स्वागत किया। फिर सास बहू के पैर छूने लगी। तब बहू ने कहा, आप निमड़ी माता की मन्नत भूल गई थी, इसलिए आपके छह बेटे मंदिर में गायब हो गए। आप निमड़ी माता को क्षमा मांगिए, निमड़ी माता के ही पैर पड़िए, मैं तो आपके पैर पड़ूंगी। इस तरह बहू को निमड़ी माता जैसे प्रसन्न हुई, सभी को प्रसन्न हो।
निमड़ी माता की जय। आइए कहानी क्रमांक तीन सुनते हैं।
एक समय की बात है, एक गांव में एक साहूकार की चार बहुएं रहती थी। साहूकार के तीन बेटे अच्छे कमाते थे, परंतु चौथा बेटा अपंग था और दिन भर वेश्या के यहाँ पड़ा रहता था। इस कारण चौथी बहू दिन भर जेठानियों के घर काम करती और अपना पेट भरती। बड़ी तीज आई। उस दिन छोटी बहू ने सभी जेठानियों के घर दालवा और शक्कर पीसी, घट्टी झाड़कर जो आटा और शक्कर इकट्ठा हुआ उसमें पिंडा बनाया। तीज के दिन निमड़ी माता की पूजा करके चंद्रमा जी को अर्घ्य दिया और पिंडा पासने बैठी तो इतने में पति आया। पति ने कहा, बार बार खोल किवाड़। बहू के मन में आनंद हुआ। वो सोचने लगी, आज तो मेरा भाग्य ही खुल गया, पिंडा पासने के लिए पतिदेव आए हैं। उसने दरवाज़ा खोला। पति ने घर में आते ही कहा, मुझे वेश्या के घर पहुंचा के आ। तब उस बहू ने पति को वेश्या के घर पहुंचाया। ऐसा उसने छह बार पति को वेश्या के घर पहुंचाया। छठी बार पति को छोड़कर आते हुए नदी पार करते समय एक आवाज़ आई, आवतड़ी बाई जावतड़ी, द्रोणो घोलकर पी, जिकासु थारा पीर भरतार घरे आई। उसने देखा नदी में एक दूध भरा द्रोण बहता आया। उसने द्रोण का दूध पिया और द्रोण को पीछे की ओर फेंक दिया। घर गई और पिंडा पासने बैठी। इधर तीज माता की कृपा से पति का हृदय परिवर्तन हुआ। उसको अपने पत्नी पर दया आने लगी। उसने वैश्या से कहा, मेरे घर तीज का त्योहार है, तो अपना जेवर और कपड़ा मुझे दे। वेश्या ने जेवर और कपड़े दिए। घर पहुंचकर पति ने दरवाजा खटखटाया, बार बार खोल किवाड़। तब पत्नी ने कहा, छह बार हो गया है, अब मुझे पिंडा पासना है, सो मैं अब दरवाज़ा नहीं खोलूंगी। तब पति ने कहा, मैं वापस नहीं जाऊंगा। छोटी बहू ने पति से वचन लिया और फिर दरवाज़ा खोला। पति ने कपड़े और जेवर पहनने को दिए। सज संवर कर दोनों ने पिंडा पासा, खाना खाया, पान खाया, चौपड़ खेली और सो गए।
सुबह होने पर छोटी बहू जेठानियों के यहाँ काम पर नहीं गई। तब जेठानियों ने बच्चों को उसे बुलाने को भेजा। बच्चों ने कहा, काकी काकी काम करने चलो। तब छोटी बहू ने कहा, बहुत दिन काम किया, अब तुम्हारे काका आए हैं, वो काम पर जाएंगे और अब मैं काम नहीं करूँगी। तीज माता मुझ पर प्रसन्न हुई है। बच्चे अपने घर गए और कहने लगे, अब काका आ गए सो काकी काम पर नहीं आएंगी।
जैसे तीज माता छोटी बहू पर प्रसन्न हुई, उसी तरह सभी पर तीज माता प्रसन्न हो।
कहानी कहने वाले, सुनने वाले और हुंकारे भरने वाले सभी को कहानी का फल मिले। तीज व्रत की कहानी के बाद गणेश जी और लपसी तपसी की कहानी अवश्य सुने। जय निमड़ी माता की।